हाय दोस्तों तो आज जो ACIO में इंटरव्यूज़ में जो कुछ पूछा जा रहा है आज और कल में तो उसका एक कंपाइलेशन मैं आपको दे रहा हूँ। देखिए, कल एक भाई से बात हुई थी तो उसने काफ़ी अच्छे इंसाइट्स दिए थे कि आफ्टर ऑल जो इंटरव्यू हो रहा है वो कैसे पैटर्न पे जा रहा है। तो उन्हीं के फीडबैक के बेसिस पे मैं इस वीडियो में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताना चाहता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और चलिए शुरू करते हैं। देखिए यार, इस बार जो जो उस भाई ने मुझे बताया दिल्ली बोर्ड का, thanks Abhishek bro कि आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर करे। देखिए, ज़्यादातर भाई ने बताया कि जो क्वेश्चन है वो आपके प्लेस के अबाउट थे, जहाँ से आप आते हैं, आपके खुद के बारे में। They want to know what you think about yourself. होते ना कि आपको अपने आप को जानना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आप अपने आप को एटलीस्ट थॉरोली जानो, ठीक है। दूसरी बात, जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं इंटरनल सिक्योरिटी से, कई बार क्या होता है इंटरनल सिक्योरिटी में टर्मिनोलॉजीज होती हैं या फिर एजेंसीज होती हैं, उनके बारे में पूछा जाए। जैसे मान लीजिए आपसे पूछ लिया काउंटर इंसर्जेंसी क्या है, इससे आप समझते क्या हो, तो कई बार वो क्वेश्चन काफ़ी अच्छा पूछ रहे हैं, ऐसा डीप क्वेश्चन पूछ रहे हैं जिसके बारे में आपको अच्छी थॉरो नॉलेज होनी चाहिए। आपको एक्सट्रीमिज्म और कम्युनलिज्म में डिफरेंस पूछ ले रहे हैं। तो ये कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिनको ये मतलब हेडलाइंस टाइप हैं जिनको आपको पढ़ के जाना है। और देखिए, इनमें डिफरेंस पता होना चाहिए। कई बार हमें लगता है कि इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, एक ही चीज़ है, लेकिन इनमें कुछ स्पेसिफिक डिफरेंस होते हैं, तब तो ये टर्मिनोलॉजीज अलग अलग हैं। तो जो बेसिक इंटरनल सिक्योरिटी की टर्मिनोलॉजीज हैं उनको आप ज़रूर ध्यान में रख कर जाएँ। एस आर टीज़ बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं यार, मतलब आपको सिचुएशंस में देखे। जैसे मैंने उस भाई को बताया था कि जो पुलिस में था कि अगर आप पुलिस में हैं और अगर कोई वीआईपी का कॉन्वॉय जा रहा है, मान लीजिए चीफ मिनिस्टर का कॉन्वॉय निकल रहा है, तो आपकी वहाँ पर क्या ड्यूटीज़ है। ऐसे ही आपको, जैसे अगर आप किसी स्पेसिफिक जगह के हो, जैसे अगर आप किसी ऐसे एरिया को जहाँ कम्युनल टेंशन ज़्यादा है, तो वहाँ आपसे पूछ लीजिए पूछ ली जाएगी कि वहाँ पे ग्राउंड पर सिचुएशन क्या है, अगर आप होते तो आप क्या करते। तो इस तरीके के जो क्वेश्चंस हैं ये काफ़ी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। ये आपको चाहते हैं कि एटलीस्ट अगर आपको सिचुएशन में पुट कर दिया जाए तो आप क्या डिसीजन लोगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। और एक एस आर टी में ये आपका एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऐसी हज़ारों एस आर टीज़ वो बना सकते हैं और आपसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका जवाब अच्छा हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर जो कुछ कह रहे हैं ना कि हमारा बैकग्राउंड के बारे में, देखिए बैकग्राउंड के बारे में तो वो यही पूछ रहा है कि अभी आप कर क्या रहे हो। अगर आप जैसे ग्रेजुएशन में दो तीन चार साल का अगर गैप है, अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप चुपचाप ये बता दो कि सर मैं तैयारी कर रहा हूँ, मैंने ये ये एग्ज़ाम क्लियर किए हैं, फाइनली अगर जॉब कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात, नहीं कर रहे हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि तीन चार साल हुए हैं, लेकिन अब हम देख ही रहे हैं कि देश में किस हिसाब से हालत चल रही है। एग्ज़ाम भी सालों साल दो तीन साल चलते हैं तो आदमी की जॉब कहाँ से जल्दी लग जाए।
हाँ तो लेकिन अगर आप बैंक में या किसी और सेक्टर में तो बता दीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप तैयारी भी करते हैं तो बता दीजिए कि आज सर मैं एसएससी की तैयारी कर रहा हूँ, कि मैं यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ, किसी भी स्पेसिफिक एग्ज़ाम की बता दीजिए, तो ये कोई ज़्यादा मैटर नहीं करता है। और हाँ देखिए, जो अभी तक मैं सोच रहा था कि ग्रेजुएशन के बारे में, देखिए ग्रेजुएशन में जैसे पहले लोगों को एकदम ग्रिल किया जाता था कि आप अपने ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स के बारे में उनसे पूछ लिया जाता था कब तक, तो ज़्यादातर बोर्ड्स में ऐसा नहीं हो रहा है। वहाँ पर ज़्यादातर आपके प्रेजेंट के ऊपर फोकस किया जा रहा है कि आप प्रेजेंटली क्या कर रहे हो, आप प्रेजेंटली जो कर रहे हो उसमें आपका कितना डिवोशन है, कितनी आप उसके लिए मेहनत करो, ये ज़्यादा देख रहे हैं वो लोग। और ओवरऑल बस ये चेक कर रहे हैं कि अगर हम बंदे को प्रेशर में पुट करते हैं ना, तो प्रेशर में क्या काम कर पा रहा है कि नहीं, हमारे सामने ऐसा तो नहीं हो जा रहा कि एकदम से ब्लैंक हो जा रहा है, ये वो टेस्ट करना चाहते हैं। और देखिए एक ना एक बंदा ऐसा होगा जो बोर्ड में, देखिए एक साइकोलॉजिस्ट है जो आपके सिर्फ आपको ऑब्जर्व करेगा, एक बंदा होगा जो ज़्यादा बोलेगा और एक बंदा होगा जो मतलब थोड़ा बहुत ही बोलेगा। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो साइकोलॉजिस्ट है, देखिए उसका तो काम वैसे भी चुप रहने का है, तो आपको क्या करना है कि हमेशा आई कांटेक्ट मिलाकर रखना है। आपको कभी ऐसा नहीं दिखना है कि आप दब्बू हो गए हो, आपको वहाँ ऐसे डरना नहीं यार कि अरे मेरे को ये क्वेश्चन नहीं आ रहा। फेशियल एक्सप्रेशंस जो हों, आपके हाथ पैर हिलाना या कोई भी एनजाइटी के टाइम अगर आप मतलब हकलाने लगते हो या कुछ भी, तो आपको ऐसा नहीं शो करना है। कॉन्फिडेंट रहो यार, अगर नहीं आ रहा है तो आप सिंपल बोल दो सर मुझे टॉपिक नहीं आ रहा इस बारे में, मैं बाद में पढ़ लूँगा, तो वो ज़्यादा अच्छा मतलब रहेगा एज़ कंपेयर टू अगर आप किसी जगह पे एकदम ब्लैंक पड़ जाओ, चेहरा लाल हो जाए, तो अपनी जो एनजाइटी में हो वो दिखानी नहीं है, ठीक है। और देखो इंटरनल सिक्योरिटी के लिए आप थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना, जैसे इन्वेस्टिगेशन और इंटेलिजेंस, इनमें क्या डिफरेंस होता है, ये बेसिक टर्मिनोलॉजीज बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप नहीं पढ़ के जाओगे तो ख़राब इंप्रेशन पड़ता है। देखिए टाइम बहुत कम है, इंटरव्यू ऐसा नहीं है कि आपका एक घंटे चलेगा कि आधा घंटा, आपको मुश्किल से पाँच दस मिनट मिलते हैं। पाँच दस मिनट में आपको अपना एक अच्छा इंप्रेशन वहाँ पे बनाना है। और देखिए बढ़िया ड्रेस होके जाइए, इसमें कोई कसर मत छोड़िए कि आप कोई मतलब ड्रेस व्रेस में कोई कमी छोड़ देना, अपनी तरफ से वेल प्रिपेयर्ड होके जाओ, काफ़ी अच्छे चांसेस हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं और चांसेस भी बहुत अच्छे हैं यार। 2000 वैकेंसी बहुत ज़्यादा होती है। तो होप फॉर द बेस्ट. आशा करता हूँ कि आप लोगों को कुछ सीखने मिला है, अगर मिला है तो बहुत अच्छी बात। जय हिंद।